तो दर्शकों, अगस्त का महीना जल्दी शुरू होने जा रहा है और हम जुलाई में चल रहे हैं, तो ये हम जरूर जानना चाहेंगे यह महीना हमारे लिए कैसा जाएगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी उसका क्या परिणाम हमें जीवन में देखने को मिलेगा। तो हम हाजिर हैं हमारी मासिक राशिफल देश की श्रृंखला के साथ। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। तो हमने अब तक आपको चार राशियों के बारे में बता चुके हैं अलग अलग वीडियो में, और यदि आपका कोई मिस हो गया तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे हमारी पांचवी राशि सिंह राशि के बारे में, यानी सिंह राशि के जातकों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहेगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी वो आपके स्वास्थ्य में किस प्रकार का परिणाम डालेगी या किस प्रकार का आपको प्रभाव देखने को मिलेगा। इसके अलावा शिक्षा करियर के लिए किस प्रकार के उतार चढ़ाव से आपको गुजरना पड़ेगा, ये हम समझेंगे पूरे विश्लेषण के साथ। साथ ही कार्य क्षेत्र में किस प्रकार का माहौल रहेगा, कुछ आपके लिए अच्छा समय आएगा या कुछ आगे बात बनेगी प्रमोशन के लिए। इसके अलावा व्यवसाय के लिए किस प्रकार के ग्रोथ के चांसेस है वो हम समझेंगे पूरे विश्लेषण के साथ। साथ ही आपके प्रेम संबंध यानी लव रिलेशनशिप के लिए अगस्त का महीना कैसे रहेगा और इसके अलावा विवाहित दंपति तो उनके लिए अगस्त का महीना कैसे रहेगा, क्या कुछ संतान की प्राप्ति के लिए योग बनेंगे और संतान से किस प्रकार का व्यवहार देखने को मिलेगा, साथ ही कोई ज्योतिष प्रमाणिक उपाय। तो दर्शकों, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। तो अगर हम बात करें आपके ट्रांजिट की यानी गोचर की स्थिति की जो अगस्त के महीने में बनने जा रही है, तो आप अपने जन्म राशि या लगन के अनुसार देख सकते हैं, जो कि इस प्रकार है। देखिए, लगन में आपके जो है शुक्र और बुध गोचर कर रहे हैं। लग्नेश सूर्य आपके द्वादश भाव में कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं। शनि आपके सप्तम भाव में कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं और यहाँ पे शनि वक्री अवस्था में है। इसके अलावा केतु आपके द्वितीय भाव में कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं और राहु आपके अष्टम भाव में मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। बृहस्पति और मंगल आपके दशम भाव में वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। अब आप इसमें कुछ परिवर्तन देखेंगे, जैसे कि 5 अगस्त को जो बुध है वो वक्री अवस्था में आ जाएंगे आपके लगन में ही रहते हुए। सूर्य आपके लग्ने जो है 14 अगस्त को आपके लगन में प्रवेश कर जाएंगे, बहुत ही राहत वाली बात होगी आपके लिए। इसके अलावा 22 अगस्त को बुध जो है आपके पीछे चले जाएंगे, यानी द्वादश भाव में कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र 25 अगस्त को अपना राशि परिवर्तन करके द्वितीय भाव में केतु के साथ युति बनाएंगे और यहाँ पे शुक्र नीच के हो जाएंगे। इसके अलावा मंगल 26 अगस्त को मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी एकादश भाव में। इसके अलावा बुध 29 अगस्त को वक्री अवस्था से बाहर आ जाएंगे द्वादश भाव में रहते हुए। तो ये परिवर्तन से आपको गुजरना पड़ेगा जो ग्रह गोचर की स्थिति बन रही है। आप इसका क्या प्रभाव आपको देखने को मिलेगा, शुरुआत करने से पहले दर्शकों मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। तो स्वास्थ्य से यदि हम बात करें तो छठे घर के जो स्वामी शनि आपके सप्तम भाव में काफी समय से गोचर कर रहे हैं और लंबे समय तक यहीं रहेंगे, पूरे वर्ष भी इसी भाव में रहेंगे। तो यहाँ पे जो शनि है वक्री अवस्था में आ गए हैं। अब क्या इसका प्रभाव देखने को मिलेगा, देखिए शनि आपके सप्तम भाव में बैठ के आपके लगन पर दृष्टि डाल रहे हैं, तो इसमें क्या कह सकते हैं कि आपके स्वास्थ्य में जो कुछ रिकवरी है, कुछ आप आप स्वास्थ्य लाभ लेने का प्रयास करें तो उसमें थोड़ा सा विलंब देख सकते हैं, कुछ उतार चढ़ाव देख सकते हैं। इसके अलावा कोई समस्या आपको बनी हुई है तो उससे भी कुछ आपको कैसे कह सकते हैं गुजरना पड़ सकता है, पुरानी समस्या उभर सकती है, क्योंकि शनि आपके छठे घर के स्वामी भी हैं।
इसके अलावा आपके लग्नेश द्वादश भाव में बैठे तो इम्यून सिस्टम में कुछ कमजोरी देखी जा सकती है, जिसकी वजह से आपको कुछ इन्फेक्शन हो सकते हैं, आंखों का इन्फेक्शन देखा जा सकता है या आंखों से संबंधित कुछ समस्या देखी जा सकती है। अब शुक्र और बुध आपके लगन में गोचर कर रहे हैं तो निश्चित तौर से आप ये देख सकते हैं कि कुछ स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है या कुछ आपको शुगर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इसमें भी कुछ फ्लक्चुएशंस आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा जैसे ही मंगल आपके एकादश भाव में प्रवेश करेंगे तो आप देख सकते हैं इनकी दृष्टि आपके द्वितीय भाव में पड़ेगी, तो खान पान से रिलेटेड कुछ आप समस्या देख सकते हैं, जिसकी वजह से कुछ लापरवाही के कारण कुछ आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। केतु और राहु वैसे भी आपके द्वितीय भाव अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो इससे संबंधित कुछ समस्या देखी जा सकती है, क्योंकि राहु की दृष्टि आपके चतुर्थ भाव में पड़ रही है तो हृदय के मरीज थोड़ा सावधान रहे। इसके अलावा जैसे जैसे ही लग्नेश आपके द्वादश से निकल के लगन में प्रवेश करेंगे सोलह अगस्त को, उसके बाद स्थिति में सुधार होना शुरू हो जाएगा। धीरे धीरे आप स्थिति में परिवर्तन देखना शुरू करेंगे और जो स्वास्थ्य में लाभ में अभी कुछ विघ्न और बाधा है उसमें भी आपको कमी देखने को मिलेगी। साथ ही इम्यून सिस्टम में भी जो आपकी कमी थी वो भी धीरे धीरे दुरुस्त होती जाएगी। तो लगभग आप कह सकते हैं कि मध्य अगस्त तक आपको काफी सावधान रहना, उसके बाद आप देखेंगे काफी अच्छा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है। उसके अलावा जैसे मैंने बताया कि शनि, राहु और केतु फिलहाल यहीं पे रहने वाले हैं, तो अपना अच्छे से ध्यान रखें। शुक्र आपके द्वितीय भाव में प्रवेश कर जाएंगे, यहाँ पे नीच के हो जाएंगे, तो महिलाएं जो अपना अच्छे से ध्यान रखें, कुछ हार्मोन से रिलेटेड प्रॉब्लम या महिलाओं से संबंधित कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अब हम समझेंगे शिक्षा और करियर के लिए अगस्त का महीना कैसे जाएगा। देखिए, पंचमेश और भाग्येश यानी बृहस्पति और मंगल दोनों युति बनाकर दशम भाव में गोचर कर रहे हैं। एक पराक्रम में वृद्धि देख सकते हैं, एक आपको क्लैरिटी मिल सकती है, गुरु का मार्गदर्शन आपको प्राप्त सकता है। तो कुल मिला के जो आप समय देख रहे हैं वो आपके पक्ष में बनने जा रहा है। ये ग्रोथ के अच्छे चांसेस आपको देखने को मिलेंगे अगस्त के महीने में। इसके अलावा कॉम्पिटिशन में थोड़ा सा आपको कह सकते हैं कि दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, संघर्ष के बाद आपको विजय देखने को मिल सकती है। कैंपस प्लेसमेंट में एक अच्छा मौका आपको जरूर मिलेगा और आपको एक अच्छे इंटर्नशिप का ऑफर भी मिल सकता है। और करियर की शुरुआत की यदि हम बात करें तो काफी बढ़िया मजबूती के साथ आप शुरुआत करने जा रहे हैं। कुल मिला के कह सकते हैं कि ये पूरा अगस्त का महीना आपके लिए काफी फेवरेबल रहेगा। एक तो आपके भीतर कह सकते हैं कि एक ठहराव देखा जा सकता है, जहां पे आप जा रहे हो उस परिस्थिति में एक स्टेबिलिटी देखी जा सकती है, आपकी ऊर्जा काफी हाई रहेगी और पॉजिटिव रहेगी। पर क्योंकि दशमेश आपके लगन में ही गोचर करें तो कुछ क्रिएटिविटी भी क्रिएटिविटी भी उभर कर आएगी, कम्युनिकेशन स्किल में काफी अच्छी खासी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। पर जैसे ही शुक्र आपके पच्चीस अगस्त को तृतीय भाव में केतु के साथ युति बनाएंगे और यहाँ पे शुक्र ना सिर्फ नीच के होंगे बल्कि केतु के साथ युति बनाने के कारण कह सकते हैं कि पापी ग्रह के प्रभाव में आने की वजह से आपके दशमेश थोड़ा सा कह सकते हैं कि कमजोर हो सकते हैं और काफी कमजोर हो सकते हैं। हालांकि बृहस्पति यहाँ पे बैठ के कुछ आपको ठहराव जरूर देगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपके भीतर कॉन्फिडेंट की कमी देखी जा सकती है, जो कि मध्य अगस्त के बाद तो थोड़ी पूरी होती नजर आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं आपके आ, काम के परफॉर्मेंस में या परफॉर्मेंस में कह सकते हैं, प्रदर्शन में कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ आ, कमी बन सकती है, जिसके चलते काफी बार आपको प्रयास करना पड़ सकता है अपने काम को पूरा करने के लिए। आप ग्रोथ के लिए प्रयास कर रहे हैं और आपको अच्छे चांसेस, आपको अवसर मिलना बहुत जरूरी है। तो ये अगस्त का महीना आपके लेकर आ रहा है। साथ ही प्रमोशंस के चांसेस आपको कह सकते हैं कि बहुत ही मजबूती तरीके से बनने जा रहे हैं।
लेकिन क्योंकि एकादश के स्वामी बुध जो है वक्री अवस्था में रहेंगे, उसके बाद पुनः वो द्वादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे, तो इतना कह सकते हैं कि प्रमोशन के चांसेस आप, अवसर आपके सामने होगा, लेकिन कह सकते हैं विलंब के साथ, रुकावटों के साथ, या कुछ कह सकते हैं उतार चढ़ाव के साथ आपको मिल सकता है। तो कुल मिला के उनतीस अगस्त के बाद जो चीज़ें हैं वो आपके फेवर में बनेगी। इसके अलावा मंगल जैसे ही आपके एकादश भाव में प्रवेश करेंगे तो निश्चित तौर से आप समझेंगे कि आपके भीतर एक ऊर्जा देखी जा रही है और वो ऊर्जा पॉजिटिव भी रहेगी यदि आप उसको पॉजिटिवली लेंगे, क्योंकि केतु आपके द्वितीय भाव में है और शुक्र आपके द्वितीय भाव में गोचर करेंगे, उस पर मंगल की दृष्टि पड़ेगी, तो कहीं ना कहीं आप किसी महिला सहकर्मी के कारण कुछ अवरोध का सामना करना पड़ सकता है, कुछ आप लोग के बीच में वाद विवाद तर्क वितर्क देखा जा सकता है, तो इससे आपको बचना चाहिए। तो अगर हम बात करें आपके कार्य क्षेत्र की, तो कार्य क्षेत्र की यदि हम बात करें तो जैसे मैंने बताया कि दशमेश की पोजीशन अभी काफी बढ़िया है। शुक्र जो है आपके लगन में गोचर कर रही है बुध के साथ, आपकी कम्युनिकेशन स्किल में अच्छा सुधार देखने को मिल रहा है और दशम भाव में मंगल भाग्येश जो है और बृहस्पति आपके जो पंचम पंचमेश है उनके स्वामी है, तो यहाँ पे गोचर कर रही है। तो यहाँ पे कुल मिलाकर स्थिति आपके फेवर में बन रही है, काफी अच्छी शुरुआत देखी जा सकती है। अब बुध आपकी वक्री अवस्था में आ गए हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन को आप आगे के लिए टाल सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, कुछ पेपर्स हैं, तो उसके लिए आप आगे के लिए टाल सकते हैं, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऐसे में ग्रोथ के और प्रमोशन के चांसेस थोड़ा अटक अटक के या विलंब के साथ देखी जा सकती है। इसके अलावा <clears throat> आपकी ऊर्जा काफ़ी पॉजिटिव रहेगी। आपको अपने काम पे फोकस बना के चलना है, क्योंकि आपके सहकर्मी कली के कारण कुछ ना कुछ बाधाएं देखने को मिल सकती है। यदि आपकी कोई <clears throat> महिला अधिकारी तो उनके कारण भी कुछ आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि मध्य अगस्त के बाद जैसे ही आपके लग्नेश लगन भाव में प्रवेश करेंगे तो आपके भीतर <clears throat> कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव ऊर्जा बनी होगी बनेगी, कॉन्फिडेंस में वृद्धि देखी जा सकती है। इसके अलावा आप अपने काम के लिए फोकस बना के चलेंगे। आपके आप आसपास इधर उधर क्या हो रहा है, ऑफिस पॉलिटिक्स से आप जितना दूर रहेंगे उतना ही आपकी ग्रोथ के लिए अच्छे चांसेस बनते जाएंगे, अन्यथा आप, आप इसी में उलझते रह जाएंगे। इसके अलावा क्योंकि केतु की जो दृष्टि है वो आपके दशम भाव में पड़ेगी और शुक्र भी साथ में है, तो किसी ना किसी महिला सहकर्मी के कारण काम में विघ्न बाधा पड़नी कह सकते हैं कि देखी जा सकती है। और इसके अलावा इनकी वजह से कुछ समस्या भी देखी जा सकती है, कुछ गलतफहमी का शिकार भी हो सकते हैं। अपनी बातों में क्लैरिटी बनाकर चलें, कहीं ना कहीं इसकी वजह से आपका मन के काम पे उच्चाट हो सकता है, डिटैचमेंट की स्थिति आ सकती है। पूरी मेहनत करने के बावजूद भी वैसा परिणाम आपको देखने को नहीं मिल पाएगा जैसे कि आपने अपेक्षा की थी, और कुछ हानि भी आप देख सकते हैं। नई जॉब के प्रयास में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, कई बार प्रयास करने के बाद कुछ सफलता देखी जा सकती है। सफलता अभी इतनी आसानी से मिलने वाली नहीं है, क्योंकि देखिए आपके छठे घर के स्वामी शनि वक्री अवस्था में सप्तम भाव में, उसके बाद बुध आपके एकादश के स्वामी जो है वो भी वक्री अवस्था में होकर आपके द्वादश भाव में आपके नुकसान के घर में चले जाएंगे। तो अगस्त का पूरा महीना नई जॉब के लिए अभी प्रयास करने के लिए अभी उपयुक्त बिल्कुल भी नहीं है। यदि आपको कुछ आपको ऑफर मिल रहा है तो वो आपकी फील्ड से अलग हो सकता है, कुछ समझौते के साथ हो सकता है, कॉम्प्रोमाइज करना पड़ सकता है। तो फिलहाल आप उचित समय का इंतजार करें।
और तब उसके बाद प्रयास करें तो हो सकता है आपको सफलता मिलेगी। लेकिन अभी आपके लिए जो सफलता के चांसेस है थोड़े से डिम है, थोड़े से कमजोर हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें व्यवसाय की या बिजनेस की, सप्तम भाव में सप्तमेश गोचर कर रहे हैं वक्री अवस्था में, तो कुछ स्लो प्रोग्रेस देख सकते हैं, काम आगे के लिए टल सकता है, बात बनते बनते रह सकती है, कुछ विलंब देख सकते हैं या कुछ टाल मटोल देखी जा सकती है, कुछ इस प्रकार की समस्या से आप गुजर रहे होंगे। कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए आप प्रयास करें लेकिन वो बात नहीं बन रही। ऊपर से बुध जो है वक्री अवस्था में होने की वजह से कुछ गलतफहमी देखी जा सकती है और किसी गलत कॉन्ट्रैक्ट में आप पड़ सकते हैं, तो इसके लिए आप कॉन्ट्रैक्ट को अवॉइड करें जब तक कि बुध वक्री अवस्था में है, जब तक बुध की पोजीशन ठीक ना हो तब तक आप किसी भी प्रकार के कोई कॉन्ट्रैक्ट या डील से दूर रहें। तब तक उसके बारे में आप ग्राउंड रियलिटी समझें, उसके बारे में अच्छी सी वास्तविक ज्ञान लें, तभी आप उसके बारे में डिसाइड करें। इसके अलावा अगर आप रियल एस्टेट में कुछ प्रॉपर्टी के बिजनेस में कुछ इन्वेस्टमेंट करें तो मौका बहुत अच्छा है आपके लिए। कह सकते हैं कि एक अच्छी ज़मीन तैयार हो रही है जहां पे आप अपने प्रॉपर्टी के बिजनेस में अच्छा ग्रोथ दे सकते हैं। शेयर मार्केट में काफ़ी फ्लक्चुएशन देखा जा सकता है, उतार चढ़ाव देखा जा सकता है। फिलहाल आपके लिए ये उपयुक्त रहेगा। किसी प्रकार का कोई इन्वेस्टमेंट शेयर मार्केट से रिलेटेड कुछ भी इस तरह की फील्ड है, चाहे म्यूचुअल फंड हो, इसमें भी अभी कोई बात बनती नजर नहीं आ रही है। इसके अलावा फाइनेंशियल सेक्टर में काफ़ी फ्लक्चुएशन देखा जा सकता है, काफ़ी गिरावट से भी गुजरना पड़ सकता है। तो फिलहाल अगर फाइनेंस के लिए आप प्रयास करें तो उसमें आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ आ, कह सकते हैं कि प्लानिंग्स आप कर रहे हैं अपने अपने बिजनेस के लिए, कुछ आइडियाज ला रहे हैं तो आगे के लिए टल सकता है। इसके अलावा कुछ फाइनेंस में अरेंजमेंट होने में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। शुक्र क्योंकि अब यहाँ पे नीचे अवस्था में होंगे द्वितीय भाव में, तो कहीं ना कहीं आपके आइडियाज बैकफायर कर सकते हैं। कुछ नए आइडियाज हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो फिलहाल अभी बिल्कुल भी समय नहीं है। जैसा अभी चल रहा है वैसा वर्तमान में वैसा आप चलने दें। जो भी कुछ नया करना है आप अगस्त के बाद ही कुछ डिसाइड करें, जब तक कि शुक्र की जो पोजीशन है वो ठीक ठीक ना हो जाए। <clears throat> इसके अलावा आपके लव रिलेशनशिप के लिए कैसा रहेगा, प्रेम संबंध के लिए देखिए पंचमी <clears throat> जो है बृहस्पति अच्छी पोजीशन है, दशम भाव में है, भाग्येश मंगल का साथ मिल रहा है। अब क्योंकि आपके लग्ने जो है द्वादश भाव में, तो कहीं ना कहीं आपके भीतर किसी बात को लेकर कॉन्फिडेंट की कमी देखी जा सकती है, खासकर रिलेशनशिप को लेकर। अब इसमें भी थोड़ा आप सुधार देख सकते हैं जो कि मध्य अप्रैल के बाद, मध्य अगस्त के बाद देख सकते हैं। तो लेकिन आपकी जैसे शुक्र है वो द्वितीय भाव में प्रवेश करेंगे, नीच के ऊपर से केतु, तो विवाह की चर्चा तो असफल रह सकती है। परिवार में किसी का सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा और ऊपर से आपके पार्टनर के फैमिली की तरफ से या पार्टनर की तरफ से भी कोई खास सपोर्ट आपको या सहयोग देखने को नहीं मिल पाएगा। तो विवाह की चर्चा फिलहाल अभी पूरी होती नजर नहीं आ रही है। सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है आपके शनि जो वक्री अवस्था में सप्तम भाव में बैठे हैं, तो विलंब आप देख सकते हैं। बात होगी फिर आगे के लिए टल जाएगी, फिर बात पूरी नहीं होगी, अधूरी होकर उसी में खत्म हो जाएगी। इस तरह से आप बार बार प्रयास करेंगे तो निश्चित तौर से आपको निराशा देखने को मिलेगी। तो कोई प्रयास करने की आवश्यकता नहीं है, कुछ समय आप इंतजार करें, अपने रिलेशनशिप को दें, उसके बाद आप डिसाइड करें तो ज्यादा बेटर रहेगा। अगस्त का महीना फिलहाल इस इन सब चीजों के सोचने के लिए बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है।
हालांकि कुछ बॉन्ड आप लोगों के बीच में जरूर बना रहेगा, कुछ मजबूती देखी जा सकती है, लेकिन बीच में काफी गिरावट से गुजरना पड़ सकता है, जहां पे आपके पार्टनर की तरफ से और आपके तरफ से कुछ ना कुछ कमी देखी जा सकती है, मतभेद देखा जा सकता है, एक प्रकार से सौहार्द की कमी देखी जा सकती है, क्योंकि केतु के साथ शुक्र यहाँ पे खुद नीर, कुछ नीरसता भाव में आ सकती हैं और ऐसे में आप क्वेश्चंस कर सकते हैं या आपके पार्टनर क्वेश्चंस कर सकती हैं, जिसकी वजह से एक दूसरे के ऊपर डाउट की पोजीशन हो सकती है, शंका की पोजीशन हो सकती है। इससे आपको बचना होगा। फिलहाल आप इस चीजों में बिल्कुल भी ना पड़े, कुछ समय दे, जब चीजें आपके फेवर में नहीं है तो उसके बारे में ज्यादा सोच विचार ना करें, ना उसको छेड़ने का प्रयास करें, उसको जस की तस रहने दें, समय का इंतजार करें, अपने आप ही खुद ब खुद चीजें सेटल डाउन होगी। आप ज्यादा फोर्स बिल्कुल भी ना लगाएं। प्रकृति अपना कार्य अपने हाथ अपने हिसाब से करती है। उसके अलावा आप जो अपना कार्य, अपना जो कर्तव्य है उसका पालन करें। अपनी तरफ से कुछ नया प्रयास करने का बिल्कुल भी कोशिश ना करें, ना कुछ आप बनाने या बिगाड़ने का प्रयास करें। कुछ चीजें समय पर छोड़ देना चाहिए। केतु के साथ जो शुक्र है ये कुछ आपको ये सिखाता है कि जहां पे आपको सरेंडर की भावना यानी आत्मसमर्पण की भावना होनी चाहिए अपने ईश्वर देव के प्रति, जिनके प्रति आपकी श्रद्धा है, और वो आपको हर प्रकार की समस्या से बाहर निकालेंगे। जो सही होगा आपके लिए वही होगा। तो इस प्रकार की श्रद्धा विश्वास होनी चाहिए। विवाह दंपति की यदि हम बात करें तो शनि क्योंकि वक्री अवस्था में सप्तमेश है तो फिलहाल थोड़ा सा स्लो मामला देखा जा सकता है। कुछ पुरानी बातें आप लोगों के बीच में बढ़ सकती है, कुछ पुरानी समस्या देखी जा सकती है, कुछ मनमुटाव भी देखा जा सकता है। फिलहाल आप किसी बात को लेकर कह सकते हैं कि अधीर हो सकते हैं, कॉन्फिडेंस में कमी देखी जा सकती है, बहुत जल्दी चिड़चिड़ापन देखा जा सकता है। और इसके अलावा जैसे ही लग्नेश आपके लगन भाव में प्रवेश करेंगे तो कहीं ना कहीं अहम की वजह से आप लोगों के बीच में दिक्कतें देखी जा सकती है। शुक्र भी आपके नीच होने जाएंगे दूसरे भाव में, तो कुछ इस प्रकार का उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ सकता है। हालांकि बृहस्पति आपके लगन भाव में है, दशम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो आप कह सकते हैं सेंट्रल एरिया में बृहस्पति है, तो आपको कुछ ना कुछ आपको एक स्थिति संभालती नजर आएगी। अपनी तरफ से या पार्टनर की तरफ से किसी प्रकार का कोई प्रयोग ना करें, किसी प्रकार कोई जल्दबाजी ना करें, ना ही कोई आप अपनी तरफ से कुछ बात का दबाव या प्रेशर बनाने का प्रयास करें। संतान के लिए निश्चित तौर पर समय बहुत ज्यादा उपयुक्त है, शुरुआत तो आपके पक्ष में रहने ही वाली है। संतान से भी आपको संतोष प्राप्त होगा। तो कुछ उपाय की बात कर लेते हैं। तो शनि का उपाय आपको बहुत जरूरी करनी है। शनि के लिए आप शनिवार के शनि संबंधी वस्तु का दान कर सकते हैं। आप पीपल के वृक्ष में सरसों के तेल का दीपक जला सकते हैं, शाम को काले तिल तेल का दान कर सकते हैं, गरीब मजदूरों की अपने सामर्थ्य अनुसार मदद कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो अपने लग्नेश के लिए उनको आप सूर्य देव को नित्य अर्घ दे सकते हैं, क्योंकि सूर्य अब आपके लगन में प्रवेश कर जाएंगे तो सूर्य और शनि आमने सामने रहेंगे तो एक संघर्ष की स्थिति भी देखी जा सकती है। तो काफी कुछ फ्लक्चुएशंस आपके थॉट में, आपके पर्सनल लाइफ में, प्लस आपके आसपास के लोगों के साथ देखा जा सकता है। तो इसमें आपको काफी सावधान रहने की आवश्यकता है। तो बल दीजिए और बल देने के लिए आप उनका उनकी आप आराधना करें, उनका दान करें उसके संबंधित ग्रहों का, तो ये आपको निश्चित तौर से लाभ देंगी। लाभ इस प्रकार का होगा जहाँ पे आपको कॉन्फिडेंट मिलेगा, आपके विल पावर स्ट्रांग होगा और आप चीज़ों को समझने में समर्थ होंगे, साथ ही उसको फेस करने में भी आपके भीतर कह सकते हैं शक्ति देखी जा सकती है। तो दर्शकों, इस प्रकार का उपाय करेंगे तो निश्चित तौर से आप देखेंगे कि लंबे समय तक आपको इसका लाभ देखने को मिल रहा है। आप इसे लंबे समय तक करते रहिए। तो दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। हरे कृष्णा।